Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम किसी भी gmail account को या जीमेल आईडी को delete कैसे कर सकते हैं अपने pc में। तो Friends, मैं आपको पूरा बताऊंगा, आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो without wasting any time let's begin with this video. तो Friends, इसके लिए पहले हमें वह gmail account open कर लेना है जिस gmail account के हमें delete करना है। तो ये मैंने ओपन कर लिया। इसे ओपन करने के बाद Friends, हमें यहाँ पर लेफ्ट साइड में कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, home, personal info, data, data as personalisation. तो हमें डेटा एज पर्सनलाइजेशन में क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद Friends आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, delete a service on your account. तो इसमें हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद Friends आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो Friends आप देख सकते हैं यहाँ पर delete your google account ये आ गया है। तो यहाँ पर हमें delete your account पर क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे Friends, ये हमसे पासवर्ड मांगे, तो हमें यहाँ पर अपना पासवर्ड एंटर कर देना है। मैं एंटर कर देता हूँ और यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, इसमें हम क्लिक करेंगे। तो Friends थोड़ा सा टाइम लेके आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब हमें नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आ रहा है ये yes I acknowledge that I am responsible for any changes in accurate due to any pending. तो Friends आपको ये दोनों को टिक कर देना है। ये इसकी कंडीशन, आप चाहें तो इसे रीड कर सकते हैं। अब यहाँ पर delete account लिखा हुआ है, इसमें हमें क्लिक कर देना है। तो Friends यहाँ पर अब आपको ये शायद ये ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। Then guys आप देख सकते हैं ये आपका gmail account हो गया delete. तो Friends इस तरीके से हम अपने pc में किसी भी gmail account को delete कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। ऐसे ढेर सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बगल वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा।